नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Aadhaar card को लेकर एक अहम जानकारी को लेकर। यह Aadhaar card की जानकारी जो vaccination को लेकर UIDAI ने जारी की है। पूरे देश में कोरोना की दूसरी लहर ने सबसे ज़्यादा तबाही मचाई है। सबसे ज़्यादा लोग दूसरी लहर में हताहत हुए हैं। कोरोना से बचाव के लिए लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी जा रही है। जारी महामारी और vaccination के बीच में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकार यानी कि UIDAI ने Aadhaar card को लेकर एक बड़ा बयान दिया है, जिसमें UIDAI ने कहा है कि Aadhaar card न होने पर किसी को वैक्सीन से वंचित नहीं किया जा सकता। इसके अलावा बयान में कहा गया है कि किसी भी मरीज को दवा अस्पताल में भर्ती करने से या इलाज करने से सिर्फ इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि उनके पास Aadhaar card नहीं है। UIDAI ने एक बयान में कहा है कि Aadhaar card के लिए एक्सेप्शनल हैंडलिंग मैकेनिज्म यानी कि EHM स्थापित है, जिसका 12 अंकों के बायोमेट्रिक आईडी के आधार पर सुविधा और सर्विसेज की डिलीवरी तय करने के लिए इसका पालन किया जाना चाहिए। इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को आप जरूरी सामान सिर्फ इसलिए नहीं दे रहे हैं कि उनके पास Aadhaar card नहीं है तो उसके लिए Aadhaar card एक कारण नहीं बनाना चाहिए। आधार के बिना भी जरूरी काम और सुविधा का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर किसी के पास Aadhaar card नहीं है या किसी कारण से Aadhaar card ऑनलाइन वेरिफिकेशन सफल नहीं होता है तो संबंधित एजेंसी या विभाग को आधार अधिनियम 2016 के निर्धारित विशिष्ट मानदंडों के अनुसार सेवा प्रदान करनी होगी। आधार जारी करने वाली संस्था ने सलाह दी है कि सर्विस या फिर बेनिफिट से इनकार करने के मामले को संबंधित विभागों के उच्च अधिकारियों के संज्ञान में लाना चाहिए। साथ ही 24 अक्टूबर 2017 को जारी सर्कुलेशन में ये जारी किया गया है कि आधार के चलते किसी को जरूरी सेवाओं से वंचित नहीं किया जा सकता है। कोरोना महामारी के इस दौर में जब vaccination की प्रक्रिया शुरू हुई थी तो यह कहा गया था कि जिनके पास Aadhaar card नहीं होगा उन्हें वैक्सीन नहीं दी जाएगी। बॉम्बे हाई कोर्ट में यह मामला गया कि मेरे पास Aadhaar card नहीं है इसलिए मुझे वैक्सीन नहीं लगाई जा रही है। इस मुद्दे पर बॉम्बे हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस दीपांकर दत्ता ने महाराष्ट्र सरकार और केंद्र से पूछा कि जिन लोगों के पास Aadhaar card नहीं है उन्हें वैक्सीन कैसे लगेगी। इस मुद्दे पर जल्द फैसला लेना चाहिए। इसके बाद ही कोर्ट ने कैदियों का भी मुद्दा उठाया जो जेल में बंद हैं, उनके पास भी Aadhaar card नहीं है। ऐसे में कैदियों को कैसे vaccination लगाई जाएगी। ऐसे में कोर्ट ने दो सवाल केंद्र और राज्य सरकारों के सामने रखे। पहला तो यह कि क्या कोई ऐसा मैकेनिज्म है जिसके जरिए यह पता लगाया जा सके कि कैदियों को Aadhaar card बना है या नहीं। वहीं दूसरा सवाल यह रखा गया कि अगर उनके पास Aadhaar card नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि जेल में Aadhaar card के कैंप लगाए जा सकते हैं जिसके जरिए फिर सभी कैदियों के पास खुद से खुद Aadhaar card हो जाएंगे। लेकिन इस सुझाव के बाद तुरंत ही दूसरे जज ने जोर देकर कहा कि जेल में Aadhaar card के कैंप लगाए जा सकते हैं, लेकिन कई ऐसे विदेशी कैदी हैं जिनके पास Aadhaar card नहीं है। ऐसे में किसी दूसरे विकल्प के बारे में सोचना पड़ेगा। जिसके बाद कोर्ट ने कहा कि इस मुद्दे पर जल्द ही किसी समाधान की जरूरत है, क्योंकि कोरोना की लड़ाई में vaccination ही सबसे बड़ा हथियार है। अब UIDAI vaccine के लिए आधार की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है। इसके साथ ही संबंधित संस्थाओं को कहा है कि जारी सर्कुलेशन के आधार पर अब vaccine दी जाए। तो ऐसे में UIDAI की तरफ से हम ऐसा कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा फैसला है, जिसके पास Aadhaar card नहीं है वो भी अब जो है vaccination की प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। ऐसे ही कोरोना वायरस से लेकर जुड़ी हुई और भी खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।